हेलो दोस्तों नमस्का स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल सालिन पाट साला में दोस्तों हम पढ़ रहे हैं प्रफिट एंड लोस आज हम प्रफिट एंड लोस से समझ दोस सवाल यहां पर हल करेंगे देखें पहला सवाल है यहीं 20 संत्रे का करम उले 10 संत्रे के विक्रम उले के बराबर है तो लाब परती सित में ग्याद करना है तो दोस्तों सबसे पहले हमें यह देखना है कि इसमें लाब कितना है तो लाब होगा कितना 20 संत्रे का करम उले किसके बराबर में है 10 संत्रे के विक्रम उले के बराबर में तो लाब बराबर क्या होता है लाब बराबर में होता है विक्रम उले माइनस करम उले तो विक्रम उले इसमें क्या करना है में इसको विक्रम उल्ले मानना है इसको करम उल्ले मान लेना है तो 20 माइनस का 10 कितना आएगा 10 रुपेश का क्या आ गया लाब आ गया अब देखें क्या गयात करना था लाब परतिशत तो लाब परतिशत बराबर में आता है कितना ये तो लाब आ गया अपना तो लाब गुणा में सो बटा करम उले तो करम उले बना कितना था दस माना था अपने तो दस से दस को कार दीजी कितना आ रहा है सो ये इसका लाब परतिशत है दूसरा सवाल देखिए दूसरा सवाल है किसी वस्तु को दस परतिशत हानी पर बेचने से एक सोसी रुपे में मिलते हैं तो वस्तु का करम उले में ग्याद करना है तो ये इसका विक्रम उले हो गई और ये इसकी लाब परतिशत यानी परतिशत हो गई अब क्रमुले में ग्यातनिक करना है तो क्या करेंगे, देखे 100 si है विक्रमुले और 10 परतिशत हैं इसका हाने तो क्रमुले बराबर में आता है विक्रमुले गुणा में 100 बटा 100 माइनस हाने यह सुक्त लगेगा तो विक्रमुले आरा है आपना 180 गुणा में 100 बटा 100 माइनस 10 परतिसत अपनी क्या है आनी है तो देखिए 180 गुणा में 100 बटा में कितना है या 100 में से 10 गए तो निबबा है निबबा से इसको काटेंगे दो बार गटेगा और दो गुणा 100 करेंगे तो दोस्तों आएगा 200 200 क्या है इसका करा मुल्य आ रहा है यानी कि 200 रुपे में खरीदता है और 10 पर तिस्ता आने पर बेचने पर उसको कितना मिलता है एक सोची रुपे अशा अगरता हूं दोनों सवाल आपको करना अची तरह से समझ में आया होगा दें के मिलते नेक्स्ट वेडियो में